प्रेंट्स आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चानल साइबोटेक केंपस नवादा आज की इस वीडियो में जो की सात्वा वीडियो है पेरोल सरीज का पेरोल कोर्स का इसमें हम लोग सीखेंगे इंप्लाइर साइड प्रोविडेन फंड की इंट्री टैली प्र आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे इंप्लाइर साइड कंट्रीबूशन देखें इसके लिए जो नियम है जो कंट्रीबूशन होता है इंप्लाइर का वो भी 12 परसेंट होता है लेकिन कुछ नियम है एक 3.67 परसेंट जो है वो इंप्लाइज का प्रोविडेन स्कीम में 0.50 जाता है और एड्मिन चार्जेज जो है वो 0.50 होता है तो कैसे उसकी इंट्री करेंगे हम लोग टैली प्राइम में आई चलके देखते हैं देखें यहाँ पे टैली प्राइम के अंदर में आपको सबसे पहले जैसा कि मैंने यहाँ पे आप लोगों को बताया है कि EPF के लिए एक पेहट बनाना होगा 3.67 परसंट का एक EPS का 8.33 परसंट का एक एड्लिस 0.50 और एक एड्मिन चार्जेज होगा 0.50 का तो कैसे यह बनाएंगे आपको create option के जड़िए जाना है पेहट के अंदर और यहाँ पेहट में जाके आपको create कर लेना है तो यह कैसे यह कौन सा चीज कहा जाएगा यह सारा explanation साथ मैं बताता हूँ देखो यहाँ पे सबसे पहले अगर हम लोग EPS 8.33 परसंट बनाते हैं तो यह चला जाएगा employers statuary contributions में और statuary pay type में यहाँ पे आपको select करना होगा EPS account account number 10 यह आपका interact expenses में जाएगा net salary को यह affect करता है नहीं इसलिए यहाँ पे no ही होना चीए यह always as computed value होता है on specified formula यह जो है basic plus DA का एक certain percentage होता है 15,000 तक 15,000 तक यह 8.33 परसंट होगा और 15,000 से उपर अगर चला आता है sum basic plus DA बेसिक और DA दोनों का तो उस case में 8.33 परसंट ना होके 1250 होगा होता है इसका मतलब है कि EPS insurance imply pension scheme जो है उसमें 1250 रुपया जो है वो maximum amount है उससे कम रहने पर 8.33 परसंट है जो की 1250 या उससे कम आएगा ओके इसको आपको accept कर लेना है similarly आपको EPS बनाना है at 3.67 परसंट ये employer's statutory contributions में जाएगा जो PF account number 1 में जाएगा ये भी indirect expense ही है यहां पे भी आपको effect net salary को नो रखना है चुकि इसका भी जो value है वो net salary पे effect नहीं करेगा इंपलाई के pay slip को ये effect नहीं करेगा ये भी on specified formula होता है जहां पे प्रोविडेंट fund जो employee side का जो की 12% है जिसके बारे मैंने इसे पहले बाले वीडियो में बनाया बताया था वो यहां पे add होगा और plus यहां पे subtract हो जाएगा paid EPS जो अभी अभी हम लोगों ने बनाया 8.33% इन दोनों को का जो minus होगे जो value आएगा उसका ये 100% हो जाएगा कैसे होगा भी देखो प्रोविडेंट fund आपका 12% है उसमें EPS 8.33% minus हुआ 12% में 8.33% आप minus करो तो finally 3.67% आएगा ये 100% आपका यहां पे allot हो जाए ओके इसको भी accept कर लेना है इसी तरह से आपको बना लेना एक एडलिस जो की 0.50% होता है जैसा कि मैंने यहां पर अभी बताया भी था 0.50% यह आपका चला जाएगा employers other charges में और यह चला जाएगा सब टाइप में एडली admin charges नहीं contribution account number 21 यह current liability है effect net salaries यहां भी no रखना है यह भी as computed value होगा लेकिन ध्यान रहे यह on PF gross होता है यह automatic यहां पर select हो जाएगा यहां पर यह percentage में आपको 0.50% डाल देना है इसी तरह से आपको फिर बनाना है एक admin charges यह आप चाहो तो इसको PF admin charges भी लिख सकते हैं यहां पर यह employers other charges ही है admin charges account number 2 में जाएगा यह current liability ही है यह भी net salary को effect नहीं करता है इसलिए यहां पर भी no ही रखना है यह भी as computer value होगा on PF gross यहां पर यह भी percentage होगा 0.50% ओके तो इस तरह से हम लोगों ने चार पेहट बनाया एक EPS 8.33% एक EPS 3.67% एक आपका EPS 0.50 और एक admin charges है यहां ध्यान देना है formula पे EPS का जो formula है यह आप लोग बहुत ध्यान से note down कर लोगे on specified formula है यह जिसमें basic plus DA यह दो पेहट जो है add हुआ है आपस में और इसका जो है 15,000 तक में 8.33% है और 15,000 से उपर में 1250 है यह आप लोगों को याद रखना होगा 3.67% में EPF के लिए जो है यह आपका 3.67 इसका formula आपको याद रखना होगा provident fund at 12% जो implies add है उसमें minus हो जाना है EPS at the rate 8.33% को अब यहाँ इतना चीज़ बना लेने के बाद अब जो है आपको salary define करनी है आपको alter में आना है define salary one by one हर एक imply के लिए आपको यहाँ पे यह दो अभी जो आपने बनाया EPS 8.33% और EPF 3.67% यह सारे imply के लिए आपको one by one add कर लेना है यहाँ चलो मेरे पास दो imply है मैंने दोनों को यहाँ पे add कर लिया ओके अब इसके बाद आपको आना है vouchers के अंदर vouchers में देखो मैंने attendance already बन इंट्री भी आप कर सकते हो वो जो पेड़ों के इंट्री है उससे attendance का कोई मतलब अभी वाले आज के इस वीडियो के इंट्री से नहीं यह लेकिन मैं जिन लोगों ने पिछले वीडियो को नहीं देखा है या अगर ध्यान से हट गया है तो उन लोगों के लिए मैं क्या कर आँ कि फिर से प plug-up कर ले रहा हूं अट्रोफे से attendance आटड्रोफील है यहां पे यहां पे मैंँ कि यहां से स्केप रूशर्ण यहां से नहीं करता हूं चैन्टर पे र。 की इंट्री यह नहीं है यह एंट्री मैंने आप लोग को पिछले वीडियो में सिखाई थी तो डिविजन परपस के लिए मैं इसके इंट्री भी कर दे रहा हूं यह एक पांस से पिस पांच ऑल इटम्स इंपलाई नेम पर सॉर्डर में चाहिए सैल्वी पेबल है यह सैल्व की जो इन्ट्री करनी है वह आपको पे रौ से ही करनी है मतलब अधर वयच्ट के अंदर पे रौ में और यहां पर अगें अब कॉच्ट्रोल आपको आपको सकते हो यहां पर पे राल आपकर सईल में और यहां यहां से लेकरना यहां पर पडौिई अधर nooit हट EX T God आप इंट्री कर रहा हूँ, 15-2022, 35-2022 या जो भी आपके महिने का तारीख होगा, वो आपको select करना है, all items feed करना है, imply name, यहाँ पे PF Pable select कर लेना, अगर यह laser आप लोगो नहीं नहीं बनाया है, तो आप पहले से laser से जाके बना लो, PF Pable जो है, वो आपका current liability में है, या आप चा 3.67%, यह हर एक employee के लिए यहाँ पे deduct हो रहा है, इसकी figure आपकी निकल गई, control A, ओके, अब यहाँ के बाद, आपको एक journal entry करनी पड़ेगा, यह देखो महिने के, हर महिने के आखिर में, वो PF contribution की entry, जो अभी अभी मैंने बताया, और एक journal entry करनी होगी, तो आपको journal entry के लिए F7 vouchers के अंदर यह आपको F7 मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे आपको यह manually entry नहीं करनी है, यह entry आपको किसली करनी है, यह entry आपको करनी है, at least for admin charges के लिए, इसके लिए आगे आपको autofill पे click करना है, जिसका shortcut control F है, यहाँ देखो type of transaction में, खुछ से PF other charges यहाँ पे आ रहा है, select कर date आपको feed करना है महिने का, beginning to end, all items, expense laser में PF expenses है, यह laser मैंने बना के रखा था, जो चला जाएगा under direct expenses में, यहाँ पे admin charges पूछ रहा है, यह charges में हम लोगों ने अभी बनाया था, 0.50% का, यह आपको select कर लेना है, early charges जो है, वो 0.50% है, अब यहाँ पे admin charges भी पूछ रहा है, account number 22, यह हम लोगों ने नहीं बनाया, चुकि अभी यह applicable नहीं है, अगर applicable हो जाता है, तो यहाँ पे, देखो वो भी यहाँ पे था, क्या एडली का admin charges जो है, वो 0.0% 1% था, अगर applicable होगा in future, तो आप लोगे वहाँ पे pay head बना लेना, otherwise रहने दो, जैसे मैं कर रहा हूँ, not applicable, select कर लो, interface करो, अभी देखो, यह entry आपकी हो गई, यह हर एक employee के लिए यह दोनों interview हो गई, अब control A, प्रेस करो, और यहाँ से बाहर आओ, अब देखो, इसकी, इसका क्या effect हुआ, अगर हम लोग बैलेंस शीट में आके देखे, तो देखो, अल्टे बन, यहाँ पे, यहाँ प reports में, यहाँ पे हम लोग payroll reports में आते हैं, देखो, पेसलिप देखो, राकेश कुमार, यहाँ पे देखो, राकेश का, यहाँ जो भी employee आप select करोगे, देखो, यहाँ पे, उसका basic DA, HR, Overtime, यह earnings side में दिख रहा है, deduction side में professional tax and PFF है, बाकी जो है, वो चुकी salary पेफेक्टर नही है, contribution वाला side, इसलिए वो यहाँ पे नहीं दिख रहा है, देखो, यहाँ पे दूसरे employee को मैं select करता हूँ, यहाँ भी same है, अब contribution वाला चीज कहाँ दिखेगा, तो यहाँ देखो, आप चले आओ, statue report में, यहाँ पे provident fund, यहाँ पे आप monthly statement में आओ, preview देखो, तो यहाँ पे देखो, यह सारा चीज यहाँ पे दिख रहा है, कि यह एक मही 2022 से 31 मही 2022 का statement है, चुकि मैंने इसी महीने का यह payroll entry की है, दो employee का ही किया, इसलिए दो employee का दिख रहा है, कितने दिन लोगों दो employee ने काम किया, वो यहाँ पे है, कितना wages earned किया है, वो है, implies contribution 12% कहीं साब से, जो छ 6-7% है, यह contribution की entry भी यहाँ पे दिख रही है, इस तरह से यहाँ से आप चाहो, तो जो भी different report है, जैसे form 5, form 10, form 12, यह सारे entry आप यहाँ से देख सकते हो, तो उमीद करता हूँ, कि आप लोगों के समझ में यह पूरा concept आया होगा, अब आप लोग भी जो है, बहुत आराम से टैली प्राइम के अंदर, Employers PF Contribution की entry कर सकोगे, उमीद करता हूँ, इसे पहले का वीडियो भी आप लोगों ने देखा होगा, आप लोग पूरा सेरीज फॉलो कर रहे होगे, अगर आप लोग ऐसा नहीं तर रहे हो, तो पूरा सेरीज टैली प्राइम का आप लोग देखो, इसेरीज तो जरूर देखना है, आगर आप लोगों ने अभी तक चैनल को सब इसक्राइब नहीं किया, और चैनल को सपोर्ट करना चाहते, और चाहते कि जो भी वीडियो में अपलोड करों, उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे, तो चैनल को सब सब्सक्राइब कीजिए, बेल बटन को हिट कर दीजिए, ताकि जो भी वीडियो में अपलोड करों, उसका नोटिफिकेशन आप लोग तक पहुंचे, वीडियो गैन तक बने रहने के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्देवाद, शुक्रिया, ठैंक्स, ठैंक्स अल स्काइब एम लोग कंद मॉडाद.